जय हिंद साथियों, मैं अली स्वागत करता हूं आपका फिर से आपके अपने यूट्यूब परिवार Exam Charger में। बच्चे हम लोग जो हैं SSC GD की जो ankit bhati sir ने नई वाली maths की बुक लॉन्च की है उसका time and distance chapter कर रहे हैं, जिसका हम लोगों ने अभी तक तीन पार्ट कंप्लीट किया है और आज जो मैं आपके सामने लेकर के उपस्थित हुआ हूँ वो पार्ट नंबर फोर है। तो जल्दी से सभी मेरे भाई बहन लाइव जुड़ जाइएगा, जिससे हम अपनी इस वीडियो को बहुत ही अच्छे से कंप्लीट कर सकें। तो चलिए वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे channel पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ channel को subscribe कर लें, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो यहाँ से देखना है जो आपका इकहत्तर नंबर का सवाल है वो आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है यहाँ से कि एक ट्रेन 90 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से एक निश्चित दूरी तय करने में 50 मिनट का समय लेती है। यदि गति में तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है तो दूरी के दो सही चार बटा पाँच गुना को तय करने में कितना समय लगेगा। तो सबसे पहली बात क्या, यहाँ से हम लोगों को देखो distance तो दे, वो सॉरी स्पीड दे रखी है उसने, तो आप कहेंगे बिल्कुल दे रखी है। कितनी दे रखी है, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा दे रखी है, ये स्पीड दे रखी है। अब यहाँ से देखो हम लोगों को समय भी दे रखा, टाइम दे रखा, तो आप कहेंगे बिल्कुल दे रखा है। कितना दे रखा है, पचास मिनट दे रखा है, पचास मिनट। तो यहाँ से अगर मैं distance निकालूं तो आप कहेंगे भैया दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणा समय होता है। चाल कितना, नब्बे गुणा समय क्या है, पचास मिनट। इसको जब मैं घंटा बनाऊंगा तो एक मिनट में कितने, सॉरी एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, साठ। बच्चे मैं इसको छः साठ से भाग कर दूंगा, ये जीरो से जीरो कैंसिल आउट, छः सौ इसको काटा तो आप कहेंगे पंद्रह छक्का नब्बे। तो जो distance आ चुकी है आपकी वो कितनी आ चुकी है, पंद्रह पंजे पिछहत्तर किलोमीटर दूरी आ चुकी है। तो यहाँ से देखो एक चीज़ तो हम लोगों को मिल गई, क्या दूरी, दूरी कितनी मिल चुकी है यहाँ से, आप कहेंगे भैया पिछहत्तर किलोमीटर दूरी हम लोगों को यहाँ मिल चुकी है। अब आगे उसने बोला है कि मतलब चाल में जो है तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट की वृद्धि करो तो इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, एक बटा तीन। मृशेर अगर पहले कितनी थी, तीन थी बच्चे, तो अब कितनी करनी पड़ेगी चाल, चार। तीन की जगह पहले थी कितनी, नब्बे, कितने गुना, आप कहेंगे भैया तीस गुना किया था तो इसका भी तीस गुना हम लोग कर देंगे, तो अब चाल कितनी हो जाएगी, तीस चौक एक सौ बीस। क्यों, क्योंकि तैंतीस सही एक, तैंतीस सही एक बटा, तैंतीस सही एक, एक बटा तीन प्रतिशत क्या किया हमने इसमें वृद्धि किया है। तो मेरे भाई अब जो स्पीड आ गई ये क्या आ गई, अब वाली स्पीड आ गई मेरी शेर, अब वाली स्पीड ये कितनी है, एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटा अब वाली स्पीड है। उसने बोला है पाँच दूनी दस चार चौदह बटा पाँच गुना क्या कर दो, इसकी दूरी कर दो। तो बच्चे नई वाली दूरी जो आएगी, क्योंकि ये पिछहत्तर थी, अब न्यू distance कितनी आ जाएगी, तो आप कहेंगे भैया न्यू distance आ जाएगी पिछहत्तर का कितने गुना करने को बोल रहा है वो, आप कहेंगे भैया चौदह बटा पाँच बोल रहा है। कितना, चौदह बटा पाँच, पाँच से हम लोग इसको काटेंगे, ठीक है, तो पाँच से पंद्रह पंजे पिछहत्तर, ठीक। अब जब यहाँ से इसका गुणा करेंगे पंद्रह चौके साठ के का जीरो, हासिल लगे छः, पंद्रह कन पंद्रह, पंद्रह और छः कितना हो गया इक्कीस। तो अब distance कितनी है मेरे शेर, आप कहेंगे भैया अब distance है हमारी दो सौ दस किलोमीटर। तो बच्चे अब इस distance को चलने में कितना समय लेगा, ठीक है, तो समय बराबर, समय बराबर क्या होता है, चाल दूरी बटे चाल। तो बच्चे दूरी कितनी है, आप कहेंगे भैया 210 है नई वाली, और नई वाली चाल कितनी है, आप कहेंगे 120 है। कितनी है, 120 है। ये जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो चुका है, तो आप कहेंगे बारह कन बारह, एक घंटा तो आपका पूरा हो चुका है, बारह कन बारह, तो आप कहेंगे भैया एक घंटा तो यहाँ से कंप्लीट हो गया। बचा कितना, आप कहेंगे नौ बटा बारह। कितना बचा अभी, नौ बटा बारह बचा, ये बचा, ठीक है। अब देखो इसको हम लोग क्या करेंगे, मिनट में चेंज करेंगे, तो एक घंटे में कितने मिनट, साठ, साठ से गुणा कर दिया, तो बारह से इसको काटा, बारह पंजे साठ और नौ पंजे पैंतालीस, तो यहाँ से मिनटों की संख्या कितनी आ गई बच्चे, आप कहेंगे भैया पैंतालीस मिनट आ गई। तो ओवरऑल क्या आया, आप कहेंगे एक घंटा पैंतालीस मिनट। क्या आया ओवरऑल, आप कहेंगे एक घंटा पैंतालीस मिनट, और ये ही आपका जवाब होगा एक घंटा पैंतालीस मिनट। तो एक घंटा पैंतालीस मिनट आपके किस ऑप्शन में है, आप कहेंगे जो ऑप्शन नंबर डी है बिल्कुल सही है। तो इस सवाल का जवाब हमारे का क्या आ चुका है, एक घंटा पैंतालीस मिनट जो है इस सवाल का बिल्कुल सही जवाब यहाँ से आ चुका है। चलिए एक और अगले सवाल के पास चलते हैं मेरे भाई। सवाल है यहाँ से, एक लड़की अपनी सामान्य गति के तीन पांचवी गति से चलकर, बच्चे तीन पांचवी गति से चलकर अपने कार्यस्थल पर एक घंटा तीस मिनट देरी से पहुंचती है, उसकी यात्रा का सामान्य समय ज्ञात करें। देखो उसने कही है तीन पांचवा गति, इसका मतलब क्या है, आप कहेंगे भैया तीन बटे पांच से चल के। अगर सामान्य गति बच्चे सामान्य वाली चीज होती नीचे की, ठीक है नीचे की, तो मेरे शेर अगर मैं यहाँ से बात कर लूँ सामान्य की, देखो एक में लिख के दिखा रहा हूँ, बाकी मैं नहीं लिखूंगा फिर, है ना, आप यहाँ से समझ लोगे। सामान्य मेरे भाई अगर उसकी चाल कितनी थी, पांच थी, तो अब वर्तमान में बच्चे वो कितनी चल रही वर्तमान में, ठीक है वर्तमान में मेरे शेर ये क्या, ये क्या है, आप कहेंगे भैया चाल की बात चल रही, किसकी, चाल की। तो वर्तमान में अब कितनी चल रही है, आप कहेंगे तीन चल रही है, तीन, ठीक है। तो मेरे भाई मान लीजिए यहाँ से अगर ये सामान्य समय की मैं बात करूं तो ये सामान्य समय पर पहुंच रही है, जो भी इसका सामान्य समय हो यहाँ से जीरो ले रही है, ठीक है। या अब मेरी बात सुन लो बच्चे, इसने देखो इनका अंतर कितना हुआ है, लेट इतना हुआ, तो ऐसे इसमें क्या करेंगे हम लोग, इन दोनों का एलसीएम ले लेंगे बच्चे। इन दोनों का एलसीएम क्या आएगा, आप कहेंगे भैया पंद्रह आएगा, पंद्रह। और ये हम लोग क्या मानेंगे मेरे शेर, ये हम लोग distance मानेंगे, इस बात को भी ध्यान रखना, distance. अब देखो इसका सामान्य समय कितना आएगा मेरे भाई, समय, ठीक, समय की अगर मैं बात कर लूँ तो बच्चे पाँच की स्पीड से जाता अगर ये पंद्रह को, तो यहाँ कितने घंटे लेता, तीन। और मान लीजिए अगर ये तीन की गति से जाएगा तो कितने घंटे लेगा, पाँच घंटे लेगा। कितने घंटे लेगा, पाँच घंटे। ये हमारे पास समय आ चुके हैं। जब भी ऐसा सवाल हो आप लोग इस प्रकार करेंगे, ठीक है, क्योंकि सामान्य गति क्या थी मेरे भाई उसकी पाँच थी, तो वो सामान्य चाल से चल लिया, एक बार अब वर्तमान की से तीन से चल लिया, दोनों का एलसीएम ले लो, जो एलसीएम आएगा वो टोटल distance आएगी, ठीक है। अगर पाँच की से पंद्रह को जाएगा तो पाँच या पंद्रह तीन घंटे का समय लेगा, जो हमारा सामान्य समय होगा वो तीन घंटे का होगा, और अब वाला समय कितना है, पाँच घंटे का। दोनों समय में कितने का अंतर, आप कहेंगे भैया दो घंटे का अंतर। कितने का अंतर, दो घंटे का। लेकिन यहाँ पे क्या है, एक घंटा तीस मिनट का अंतर है मेरे शेर, एक घंटा तीस मिनट मतलब कितने, आप कहेंगे भैया मतलब है इसका नब्बे मिनट से। कितने से है, मतलब कितने से है, आप कहेंगे नब्बे मिनट से है।
अब मेरे भाई मैं इसको दो घंटे को इस इस तरीके से भी तो लिख सकता हूँ 120 मिनट 120 की जगह बच्चे अंतर यहाँ से कितने का दिया है तो आप कहेंगे भैया अंतर दिया नब्बे का नब्बे का। बच्चे कितने गुना, ये 120 इसके बटे में लगा दीजिए आप, ये 120 इसके बटे में आप लोग लगा दीजिए, ठीक है। आप कहेंगे तीस या नब्बे और तीस चौक एक सौ बीस, पता चला कितने गुना, तीन बटा चार गुना। तो आपसे जो भी चीज पूछे उसका आप तीन बटा चार गुना कर दो, जो भी चीज पूछे। उसने पूछा है यहाँ से सामान्य समय, तो सामान्य समय हमारा कितना आया था, आप कहेंगे भैया सामान्य समय ये आया था। बच्चे इसका भी क्या करना है, तो आप कहेंगे भैया इसका भी हम लोग तीन बटा चार कर देंगे, इसका भी कितना तीन बटा चार कर देंगे, तो ये कितना हो जाएगा, आप कहेंगे नौ बटा चार हो जाएगा, नौ बटा चार, ठीक है। नौ बटा चार, जब चार से इसको काटेंगे तो दो घंटे तो कंप्लीट, ठीक है, दो घंटे बचा कितना एक बटा चार, और एक बटा चार को, एक बटा चार घंटे को जब हम मिनट बनाएंगे तो पंद्रह मिनट बनेंगे, ठीक है। तो कितने मिनट बनेंगे, पंद्रह मिनट बनेंगे, ठीक। तो यहाँ से देखो दो घंटे कंप्लीट, बचा कितना एक बटा चार। बच्चे जब इसको मिनट बनाएंगे साठ से गुणा करेंगे और जब इसको काटेंगे पंद्रह चौका साठ, तो आप कहेंगे कि जो समय आया है दो घंटा और कितना, आप कहेंगे भैया पंद्रह मिनट, दो घंटा और कितना आया है समय यहाँ से पंद्रह मिनट का आया। तो दो घंटा पंद्रह मिनट जो है इस सवाल का बिल्कुल सही जवाब होगा। आप कहेंगे किस ऑप्शन में है दो घंटा पंद्रह मिनट, जो आपका ऑप्शन नंबर सी है बिल्कुल सही है, दो घंटा पंद्रह मिनट। चलिए एक और अगले सवाल के पास क्या है बच्चे कि ट्रेन ए एक बिजली के खंभे को 60 किमी प्रति घंटा की गति से 5 सेकंड में पार कर सकती है, पार कर सकती है, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, जब ट्रेन बिजली के खंभे को चलेगी तो वो अपनी ही डिस्टेंस चलेगी मेरे भाई। तो ट्रेन की जो स्पीड है, यहाँ से स्पीड की मैं बात कर लूँ 60 है, इसको जब हम मीटर प्रति सेकंड बनाएंगे तो आप कहेंगे भैया पाँच बटा अट्ठारह से गुणा कर देंगे, ठीक है। छः ढाई साठ और छः से इसको काटा बच्चे, छः तीय अठारह, तो ये कितना हो चुका है पचास बटा तीन, कितनी हो चुकी है पचास बटा तीन मीटर प्रति सेकंड आ चुकी है, ठीक है, पचास बटा तीन। अब आगे देखो हम लोग यहाँ से क्या करेंगे, तो वो पंद्रह सेकंड में बच्चे समय कितना ले रही है यहाँ से पंद्रह सेकंड, पंद्रह सेकंड का, तो इसकी डिस्टेंस मतलब ट्रेन की जो डिस्टेंस होगी वो कितनी होगी, आप कहेंगे ये होता है आपका कितना, आप कहेंगे चाल, चाल कितनी है आपकी गुणा समय, दूरी बराबर चाल गुणा समय, समय कितना पंद्रह सेकंड का। मेरे भाई यहाँ से मैंने इसको काटा कितनी बार, पांच बार, और पाँच पंजे पच्चीस, तो आप बताएंगे ढाई सौ मीटर है। ट्रेन की लंबाई जो है वो कितनी है, आप कहेंगे भैया ढाई सौ मीटर लंबी क्या है वो ट्रेन है। ट्रेन की लंबाई यहाँ से हम लोगों को मिल चुकी है, ट्रेन की लंबाई मिल गई ढाई सौ मीटर है, बिल्कुल मिल गई। अब आगे बोला है उसने ट्रेन बी को 48 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से 19 सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन बी की लंबाई ज्ञात करें 19 सेकंड में, ठीक है, पार करती है तो ट्रेन बी की लंबाई ज्ञात करें। बहुत गजब सवाल। अब देखो दोनों ट्रेनें क्या है एक दूसरे के आमने सामने से आ रही हैं, एक दूसरे के आमने सामने से, ठीक है।
अब मेरे भाई यहाँ से देखो ये जो ट्रेन है ना हमारी, ये इसकी तो हमें लंबाई पता चल गई कितनी, 250 मीटर। कितनी मिल गई, 250 मीटर। और मेरे भाई एक ये दो और दूसरी ट्रेन है, इसकी लंबाई हम लोगों को पता नहीं, ठीक है, इसकी लंबाई हम लोगों को पता नहीं, तो पार करेगी तो ये टोटल लंबाई पार करेगी, ठीक है। और इसकी चाल जो है ये इस दिशा में आ रही है, इसकी चाल कितनी है, 60 है, 60 किलोमीटर प्रति घंटा। और ये इसकी विपरीत दिशा में इसमें आ रही है, इसकी चाल कितनी है, आप कहेंगे 48 किलोमीटर प्रति घंटा है। तो ऐसे में सापेक्ष चाल मतलब क्या होता है, आप कहेंगे भैया जुड़ जाएगा, कितना हो जाएगा, 104 हो जाएगा, कितना, सॉरी 108, कितना हो जाएगा ये चाल जुड़ कर, आप कहेंगे 108 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी। अब यहाँ से देखो क्या है, यहाँ से हम लोग जब इसको क्या करेंगे मीटर प्रति सेकंड में चेंज करेंगे तो पाँच बटा अठारह से क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। तो ये आ चुका है, आप नौ से काटोगे बारह नंबर एक सौ आठ, नौ दूनी अठारह, ठीक है, या अठारह छक्का एक सौ आठ, डायरेक्ट ही काट दो आप इसको, अठारह छक्का अठारह छक्का एक सौ आठ, ठीक है, और छह पंजे तीस। तो यहाँ से सापेक्ष चाल जो आ चुकी है वो आ चुकी है तीस मीटर प्रति सेकंड, तीस मीटर प्रति सेकंड सापेक्ष चाल आ चुकी है। आगे उसने बोला क्या है, मेरी बात सुन लो, हम लोग अगर distance को निकालते हैं मेरे भाई, distance को दूरी बराबर, तो आप कहेंगे दूरी बराबर चाल गुणा समय। चाल कितना आया यहाँ से तीस मीटर प्रति सेकंड इंटू समय कितने लगा रही है, बाद में आप कहेंगे उन्नीस सेकंड का समय लगा रही है, कितने का, उन्नीस का। तो ये यहाँ से distance कितनी आ गई, आप कहेंगे उन्नीस तिया सत्तावन, पाँच सौ सत्तर आ गई मेरे भाई, कितनी आ गई, पाँच सौ सत्तर। अब देखो बच्चे ये हमको पूरी distance मिल चुकी है यहाँ से यहाँ तक की कितनी, पाँच सौ सत्तर, पाँच सौ सत्तर। तो मेरी बात सुनिए, यहाँ से एक ट्रेन की लंबाई तो दे रखी है पाँच सौ सत्तर में से ढाई सौ इसके पास है, तो इसके पास कितना बचा, आप कहेंगे भैया इसमें से ये घटा दो, तो जीरो में से जीरो गए जीरो, सात में से पाँच गए दो बचा, और मेरे भाई पाँच में से दो गए तो तीन बचा। तो इसकी लंबाई कितनी आ चुकी है, आप कहेंगे तीन सौ बीस आ चुकी है। कितनी आ चुकी है, तीन सौ बीस मीटर आ चुकी है। और तीन सौ बीस मीटर आपके किस ऑप्शन में है, आप कहेंगे जो ऑप्शन नंबर बी है बिल्कुल सही है। देखो यहाँ पहले क्या है, ट्रेन फर्स्ट की लंबाई निकाल देनी थी और उसके बाद हम लोगों को ट्रेन बी जो है उसकी लंबाई निकालनी थी। चलिए एक और अच्छा सा सवाल आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है कि पाँच किमी प्रति घंटा की गति से चलने वाले एक छात्र को पचास मिनट लगे, लेकिन स्कूल समय पर पहुंचने के लिए निर्धारित समय से दस मिनट देरी से स्कूल पहुंचे छात्र की गति कितनी होनी चाहिए। देखो क्या है, यहाँ से पहले तो उसकी स्पीड दे रखी है, बिल्कुल दे रखी है, उसका समय दे रखा है, बिल्कुल दे रखा है। तो दूरी, पहले तो हम लोगों को distance पता होना चाहिए, दूरी बराबर चाल गुणा समय। चाल कितनी है यहाँ से पाँच गुणा समय कितना है पचास मिनट। मेरे भाई इसका भी आप लोग घंटा बना लो तो बटे में साठ लगा लो, ठीक है। पाँच से इसको काटा कितनी बार, आप कहेंगे बारह बार, या, या देखो क्या है इसको जीरो से जीरो काट दो तो ये कितना आएगा, आप कहेंगे भैया पच्चीस बटा छः। कितना आ चुका है, आप कहेंगे पच्चीस बटा छः किलोमीटर प्रति घंटा ये आ चुका है किमी पर आवर, ठीक है। ये यहाँ से आ चुका है, आप कहेंगे बिल्कुल आ चुका है, सॉरी ये किलोमीटर में ही है भाई, distance आई है, ये किलोमीटर में distance यहाँ से आ गई, इतनी दूरी इसने तय कर ली।
वो बोल रहा है कि इसको जो है उसे 10 मिनट देरी में पहुंचना, मतलब अभी 5 मिनट लगा रहा था लेकिन अब वो कितने लगाएगा, पूरा एक घंटा लगाएगा, पूरा 60 मिनट लगाएगा, पूरा 60 मिनट, ठीक है। तो इसको जब 60 मिनट लगाएगा वो, ठीक है, एक घंटा लगाएगा वो, तो उसकी स्पीड बूझिए, स्पीड। तो बच्चे स्पीड बराबर क्या है, आप कहेंगे कुल दूरी, कुल दूरी कितनी है, आप कहेंगे पच्चीस बटा पाँच, पच्चीस बटा छः है, ठीक है, पच्चीस बटा छः। इसको एक घंटे में जाना क्योंकि 10 मिनट लेट, 50 पहले रहता था, 10 ये 60, मतलब एक घंटा, तो बटा एक घंटा लगा दो, तो ये कितना हो जाएगा, 25 ऊपर ऐसे ही रह गया, नीचे बटे में छः एकन छः, तो आप कहेंगे भैया ये स्पीड आ गई इसकी कितनी, पच्चीस बटा छः किलोमीटर प्रति घंटा इसकी यहाँ से स्पीड आ चुकी है। देखते हैं किसी ऑप्शन में है क्या पच्चीस बटा छः, आप कहेंगे बिल्कुल है। जो ऑप्शन नंबर बी है मेरे भाई इस सवाल का बिल्कुल सही जवाब है, पच्चीस बटा छः, पच्चीस बटा छः किलोमीटर प्रति घंटा। चलिए एक और सवाल है, सवाल है जब एक व्यक्ति अपनी सामान्य गति की छह बटा पाँच, छह बटा सात किमी की गति से चलता है तो वह दस मिनट देरी से चलता है, उस दूरी को तय करने में उसके द्वारा लिया गया सामान्य समय क्या होगा। सामान्य समय मेरे भाई देखो पहली वाली बात है यहाँ से, अगर उसकी सामान्य दूरी कितनी थी, सात थी, सॉरी चाल सात थी, तो अब कितनी हो गई, छह हो गई। बच्चे इनका एलसीएम कितना होगा, आप कहेंगे बयालीस होगा, ये आपकी टोटल distance होगी। अब मान लीजिए अगर सात की चाल से गया तो उसने कितने घंटे लिए, आप कहेंगे भैया यहाँ से उसने छह घंटे लिए और यहाँ से उसने कितने घंटे लिए, सात, मतलब लेट कितना हो गया, एक घंटा लेट हो गया, या ऐसा कह दो कि साठ मिनट लेट हो गया, साठ मिनट। बच्चे साठ मिनट की जगह देरी हुई कितने की है, दस मिनट की, तो मेरे भाई साठ की जगह कितने की, दस की, कितने गुना, ये साठ इसके बटे में लगा दो इतने गुना, तो बच्चे कितने गुना, एक बटा छह गुना। अब आपसे जो भी चीज पूछा उस पर लगा दो, उसने कही सामान्य समय, मेरे भाई समय का कॉलम ये है और जब सामान्य चाल सात है तो सामान्य समय छह है। मेरे भाई इसका भी आप लोग क्या कर देंगे बच्चे, दस बटा छह गुना कर देंगे, ये छह से आपका छह कैंसिल आउट हो चुका है। आप कहेंगे यहाँ से जो आपका सामान्य समय आया है भाई, ठीक है, ये गलत कर लिया क्या कहीं मैंने, ठीक, ये बच्चे देखो कितना दस मिनट देरी से चलता है, दस मिनट देरी से चलता है, तो ये कितना है, एक बटा छः है, कितना है, एक बटा छः। मेरे भाई ये कितना है, आप कहेंगे भैया ये एक बटा छः आया है। देखो यहाँ से जो हम लोग यहाँ लाए हैं ना इसको, ये एक बटा छः है क्योंकि दस मिनट है, दस मिनट है और ये साठ कहाँ लगा दो, इसके बटे में लगा दो, ठीक, तो जीरो से जीरो कट गया, ये कितना है, एक बटा छः, तो इसका भी आप लोग एक बटा छः कर दो, ये छः से आपका छः कैंसिल आउट, आप कहेंगे भैया एक घंटा, क्या आया है, एक घंटा। क्या एक घंटा आपके किसी ऑप्शन में है, आप कहेंगे बिल्कुल है, किसमें है, जो ऑप्शन नंबर बी है बिल्कुल सही है, एक घंटा। बच्चे जो ऑप्शन नंबर बी है इस सवाल का बिल्कुल सही है, एक घंटा। चलिए एक और अच्छा सवाल है कि एक कार अपनी दूरी को 60 किमी प्रति घंटा की गति से तय करने में चार घंटे का समय लेती है, तो बच्चे दूरी कितनी है, पहले तो यहाँ से दूरी देख लो, तो दूरी बराबर क्या होगा, चाल गुणा समय, चाल कितनी है साठ गुणा समय कितना है चार घंटे का, तो छह चौक चौबीस, दो सौ चालीस किलोमीटर, यहाँ से क्या आ चुकी है आपकी distance आ चुकी है दो सौ चालीस किलोमीटर, ठीक है। आगे बोला है उसी दूरी को एक, एक, एक पॉइंट पाँच घंटे में तय करने के लिए उसकी गति क्या होनी चाहिए बच्चे, इस दूरी को, अब इस दूरी को एक पॉइंट पाँच में करना उसके, ठीक है। तो यहाँ से समय दे रखा वन पॉइंट पाँच, तो इसकी स्पीड, स्पीड बराबर क्या होता है, चाल बराबर दूरी बटे समय, दूरी कितनी है पाँच सौ चालीस बटे समय कितना, आप कहेंगे भैया एक पॉइंट पाँच है, पॉइंट हटाया एक जीरो बढ़ाया, ठीक है। पंद्रह से इसको काटा, पंद्रह कन पंद्रह, पंद्रह छक्का नब्बे जीरो, एक सौ साठ। तो आप कहेंगे भैया इस सवाल का जवाब आ चुका है एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटा। कितना आ चुका है, एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटा जो है इस सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। ये आपके किस ऑप्शन में है, आप कहेंगे ऑप्शन नंबर जो डी है बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर जो डी है बिल्कुल सही है। अब देखो अगर मान लीजिए डिस्टेंस क्या हो, बिल्कुल समान दे रखी हो, दूरी, दूरी बराबर हो या निश्चित हो, तब अगर ऐसा हो तो आप लोग कैसे निकालेंगे, आप कहेंगे स्पीड फर्स्ट इंटू इंटू मेरे शेयर टाइम फर्स्ट बराबर होता है speed second into time second या टाइम टू, ठीक है। इसमें लगा दिए दीजिए ऐसे किसी भी सवाल को आपका जवाब एकदम आ जाएगा। ऐसे किसी भी सवाल को लगाइए। स्पीड फर्स्ट कितनी थी आपकी, आप कहेंगे साठ थी, टाइम वन कितना था या टाइम वन कितना था, आप कहेंगे चार था, बराबर स्पीड टू हम लोगों को निकालनी इंटू टाइम टू कितना था, आप कहेंगे एक पॉइंट पाँच था, एक पॉइंट पाँच था, ठीक है। अब देखो ये पॉइंट हटाया तो यहाँ बटे में क्या एक जीरो बढ़ा लिया, पंद्रह से इसको काटा, पंद्रह चौका साठ, ये कितना हो गया चार चौक सोलह, और ये दस इधर गुणा कर लेगा, ये हो गया चार चौक सोलह बराबर S two upon ten, S two upon ten. ये टेन क्या करेगा इधर आकर मल्टीप्लाई कर लेगा, तो स्पीड सेकंड वाली स्पीड क्या आ जाएगी, आप कहेंगे ये इससे गुणा करके कितना हो जाएगा एक सौ साठ हो जाएगा। तो आप लोग ऐसे सवालों को इसके अंदर भी रखकर सोल्व कर सकते हैं। चलिए एक और अच्छा सवाल आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है कि एक कार 45 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से 40 मिनट, अगले 45 मिनट में 60 किमी प्रति घंटा की गति से चलती है और, और डेढ़ घंटे 50 किमी प्रति घंटा की गति से चलती है, तो पूरी यात्रा में कार की औसत निकटतम चाल ज्ञात करें। तो औसत चाल का फॉर्मूला, जब डिस्टेंस अलग हो, अलग अलग हो, दूरियां अलग अलग हो, तब होता है कुल दूरी बटे कुल समय, और जब दूरी एक सी हो तो होता है दो गुणा पहली चाल गुणा दूसरी चाल बटे दोनों चालों का जोड़, ठीक है। तो यहाँ से देखो कुल दूरी, पहले यहाँ हम लोग डिस्टेंस निकाल लेते हैं, तो दूरी बराबर क्या होता है चाल गुणा समय। दूरी बराबर क्या होता है आप कहेंगे भैया चाल गुणा समय। तो पहला कितना था पैंतालीस की चाल से चल रहा है और कितने मिनट में बच्चे चालीस मिनट में, और इसको जब मैं घंटा बनाऊंगा तो बटे में साठ लगा दूंगा, बटे में साठ तो एक समय आ गया प्लस दूसरा समय मेरे शेयर क्या था यहाँ से आप कहेंगे भैया पैंतालीस मिनट साठ की स्पीड से, बच्चे साठ की स्पीड से चल रहा है कितने मिनट, आप कहेंगे भैया पैंतालीस मिनट, बटे में क्या लगा दो साठ, इसको घंटा बना लिया, बिल्कुल घंटा बना लिया, प्लस सेकंड मतलब थर्ड वाला क्या था, आप कहेंगे भैया ये चल रहा है, ये कितने में चल रहा है, तो आप कहेंगे ये चल रहा है कितना डेढ़ घंटा, डेढ़ घंटा चल रहा है, और ये किसकी स्पीड से चल रहा है पचास की स्पीड से, पचास की स्पीड से, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग क्या कहेंगे इसको, तो दो एक दो और एक तीन बटा दो, तीन बटा दो, तो यहाँ से क्या हो जाएगा पचास, पचास गुणा तीन गुणा तीन बटा दो, ठीक है, बटा कितना तीन है बटा दो है, ठीक है।
तीन बटा दो, ठीक, ये। अब देखो ये टोटल डिस्टेंस आ चुकी है बच्चे, ये डिस्टेंस का है यहाँ से रेशियो। तो आप कहेंगे भैया जो ये डिस्टेंस आएगा कितना आएगा, हम लोग देखते हैं, ठीक है। पंद्रह तीय पैंतालीस, पंद्रह चौके साठ, और इस चार से इसको काटा कितनी बार, दस बार, दस बार, तो ये दस तीय तीस प्लस, ठीक है, ये साठ से आपका साठ कैंसिल आउट, यहाँ से कितना आ चुका आप कहेंगे भैया पैंतालीस प्लस, ठीक है, यहाँ से कितना आएगा पच्चीस बार, पच्चीस, और पच्चीस तिया कितना आ जाएगा पिछहत्तर, ये यहाँ से कितना आ चुका है पिछहत्तर, ये टोटल डिस्टेंस कितनी होगी आप कहेंगे इसको जोड़ दो, ठीक है, तो पिछहत्तर और पिछहत्तर कितना हो गया आपका डेढ़ सौ, क्योंकि ये भी पिछहत्तर हो गया, ये पिछहत्तर है, तो आप कहेंगे वन फिफ्टी, एक सौ पचास किलोमीटर क्या हो गई मेरे भाई डिस्टेंस हो गई। कुल दूरी कितनी हो गई बच्चे, आप कहेंगे मेरे भैया एक सौ पचास, अ, मतलब किलोमीटर हो गई, बोला है उसने। अब यहाँ से एवरेज स्पीड हम लोगों को निकालना है, तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला, एवरेज स्पीड बराबर कुल दूरी, एवरेज स्पीड, तो कुल दूरी कितनी है बच्चे, आप कहेंगे भैया डेढ़ सौ किलोमीटर है, बटे कुल समय उसने कितना लिया, कुल समय, तो मेरे भाई यहाँ से टाइम भी तो जोड़ ले हम सारे का सारा टाइम, तो आप कहेंगे चालीस मिनट ये, पैंतालीस मिनट ये, तो बच्चे कितना हो गया चालीस और पैंतालीस पिचासी मिनट और नब्बे मिनट ये, तो आप कहेंगे भैया यहाँ को ऐड कर लो पिचासी मिनट प्लस कितने नब्बे मिनट, कितने नब्बे मिनट, ठीक है, तो ये कितने हो जाएंगे पाँच, ठीक पाँच और ये सत्रह, पाँच और ये सत्रह, एक सौ पिछहत्तर मिनट। तो कुल दूरी बटे कुल समय, तो ये एक सौ पिछहत्तर कहाँ आएगा, इसके बटे में आएंगे, और ये क्या है मिनट है, मिनट का जब हम घंटा बनाएंगे तो बटे साठ लगाएंगे जो ऊपर गुणा में पहुंच जाएगा, बटे साठ लगाएंगे जो ऊपर गुणा में पहुंच जाएगा। बस इसको काट लीजिए, यहाँ से आपका जवाब होगा, अ, मतलब पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, पच्चीस सत्ते एक सौ पिछहत्तर। मेरे भाई यहाँ से कितना हो गया छः छंग छत्तीस, मतलब तीन सौ साठ बटे सात। जब हम इसको सात से काटेंगे तो सात पंजे पैंतीस, सात पंजे पैंतीस, बचा कितना एक हो गया दस, सात इकन सात, ठीक है, बचा कितना आप कहेंगे भैया तीन पॉइंट लगा तीस, सात चौक अट्ठाईस, तो ऐसा कुछ है क्या इक्यावन पॉइंट चार, आप कहेंगे जी हाँ भैया है, कौन सा ऑप्शन नंबर डी। बच्चे जो ऑप्शन नंबर डी है देखो मैं आपको दिखाता हूँ, वो देखो आपके सामने है ऑप्शन नंबर डी, कितना है मेरे भाई, आप कहेंगे भैया इक्यावन, इक्यावन पॉइंट चार जो है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। तो इस सवाल का जवाब हमारे का क्या आएगा मेरे भाई, आप कहेंगे इक्यावन बटा चार किलोमीटर जो है इस सवाल का बिल्कुल सही जवाब होगा किलोमीटर प्रति घंटा में, क्योंकि यहाँ से औसत चाल पूछी गई थी। चलिए एक और अच्छा सा सवाल है कि 120 मीटर और 180 मीटर लंबाई की दो ट्रेनें 34 किलोमीटर और 32 किलोमीटर प्रति घंटा की समान गति से विपरीत दिशा में यात्रा करती हैं। दोनों ट्रेनें एक दूसरे को पार करने में कितना समय लगाएंगी? यहाँ से देखो बहुत अच्छा सवाल, बहुत ही सिंपल सा सवाल है। सवाल है दोनों डिस्टेंस आप लोग जोड़ देंगे तो कुल दूरी कितनी हो जाएगी, डिस्टेंस आप कहेंगे भैया ये हो जाएगी बारह अठारह तीस, मतलब तीन सौ मीटर। कितनी हो जाएगी, तीन सौ मीटर हो जाएगी। आगे देखो क्या है, यहाँ से अगर सापेक्ष स्पीड की मैं बात कर लूँ तो बत-, चौंतीस और बत्तीस कितना हो जाएगा, छियासठ किलोमीटर प्रति घंटा। कितना हो जाएगा स्पीड छियासठ हो जाएगा। और इसको जब हम मीटर प्रति सेकंड में चेंज करेंगे तब क्या करेंगे, आप कहेंगे इसको पाँच बटा अट्ठारह से गुणा लगा देंगे, पाँच बटा अट्ठारह से। तो मेरे भाई ये आ चुका है, इसको काटा मैंने कितनी बार, ग्यारह बार, इसको काटा कितनी बार, छः तीन अठारह, तो ये कितना हो जाएगा, आप कहेंगे पचपन बटा तीन आ जाएगा। कितना, पचपन बटा तीन मीटर प्रति सेकंड में यहाँ से आ जाएगी। तो पार करने में लगा समय, बच्चे टाइम पूछा है, टाइम बराबर क्या होता है, समय बराबर क्या होता है, आप कहेंगे दूरी बटे चाल। दूरी कितनी थी, आप कहेंगे तीन सौ, बटे चाल कितनी है, आप कहेंगे पचपन, और बटे का बटा ऊपर गुणा में पचपन गुणा तीन ये आ जाएगा। ठीक है, जब आप पाँच से इसको काटोगे तो ग्यारह बार कटेगा, पाँच से इसको काटोगे साठ बार कटेगा। अब जब ये होगा तो छः तीन अठारह, एक सौ अस्सी बटा ग्यारह, बच्चे कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी बटा ग्यारह सेकंड। क्या इस प्रकार कोई ऑप्शन है आपका एक सौ अस्सी बटा ग्यारह से, तो आप कहेंगे बिल्कुल है। कौन सा ऑप्शन नंबर जो ए है बिल्कुल सही है, एक सौ अस्सी बटा ग्यारह। तो इस सवाल का जवाब हमारे का क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी बटा ग्यारह सेकंड जो है इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, एक सौ अस्सी बटा ग्यारह। चलिए एक और अच्छा सा सवाल है यहाँ से कि एक ट्रेन 70 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पाँच घंटे चलती है और स्टेशन ए पर रुकती है। बच्चे पाँच घंटे चली, देखो यहाँ से स्टार्ट हुई मान लीजिए, और यहाँ क्या था, स्टेशन ए था, और यहाँ से किस स्पीड से चली है, 70 किलोमीटर प्रति घंटा सर पाँच घंटे में, तो कितनी दूरी तय कर ली, सात पंजे पैंतीस। बच्चे सात पंजे पैंतीस, तो यहाँ से कितना 350 किलोमीटर की दूरी तय कर ली। ये वाली बात बताने की तो है नहीं, दूरी बराबर क्या है, चाल गुणा समय। चाल कितनी है आपकी 70 की है और पाँच घंटे चली है, एक घंटे में 70 तो पाँच घंटे में 350 किलोमीटर। आगे है स्टेशन ए से ट्रेन, अब यहाँ से भी आगे बढ़ गई भाई। स्टेशन ए से ट्रेन जो चली है, देखो क्या है, स्टेशन ए से तीन घंटे छियासठ किमी प्रति घंटा की गति से बी तक पहुंचती है। बच्चे यहाँ से चली और यहाँ पहुंची बी पर, कहाँ पहुंची, यहाँ पहुंची, और ये कौन था, बी था। मेरे भाई यहाँ से कितनी मतलब इसने डिस्टेंस कवर किया, आप कहेंगे ये तीन घंटे चली और इसकी स्पीड थी छियासठ, बच्चे छियासठ थी, तो इसने टोटल कितनी, छह तीन अठारह के का आठ हासिल लगाई, छह तीन अठारह एक उन्नीस, मतलब एक सौ अट्ठानवे वो यहाँ भी चल गई। कितनी, एक सौ अट्ठानवे वो यहाँ भी चल गई। तो आगे वह ट्रेन द्वारा तय की गई कुल दूरी, बच्चे कुल दूरी पूछिए यहाँ से यहाँ तक की, तो बस इसको ऐड कर दीजिए तो पचास में आठ जोड़ा, मतलब इकाई का अंक क्या आना चाहिए, आठ आना चाहिए। आठ किसी ऑप्शन में, एक ही ऑप्शन आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। बच्चे इकाई का अंक आपका आठ आना चाहिए था जुड़ने के बाद, वो एक ही ऑप्शन में, आप पूरा जोड़ लो कोई दिक्कत नहीं है। अब भाई नौ और पाँच चौदह के का चार हासिल लगा एक, एक तीन और एक चार और एक पाँच, तो आप कहेंगे पाँच सौ अड़तालीस किलोमीटर। ठीक है, पाँच सौ अड़तालीस, पाँच सौ अड़तालीस है बिल्कुल है। इकाई के अंक से भी आप इसको कर सकते हैं, वहां से आपका एक दो सेकंड की बचत हो ही जाएगी। चलिए एक और अच्छा सा सवाल यहाँ से है कि एक ट्रेन अपनी सामान्य गति के एक बटा चार से जा रही है और उसे अपने गंतव्य पहुंचने में अतिरिक्त साठ मिनट लगते हैं, मतलब एक घंटा लगता है।
तो सामान्य दूरी को तय करने में अपना सामान्य समय ज्ञात करेगी। वो उसका सामान्य समय आप लोगों को यहाँ से बता देना है कि कितना उसका सामान्य समय होगा। तो यहाँ से देखो क्या है उसकी सामान्य distance, मतलब सामान्य चाल कितनी है, चार है, और अब कितने से चल रही है वो इक्कीस है। तो बच्चे वो अगर यहाँ से मैं उसका एलसीएम ले लूँ टोटल distance का, तो आप कहेंगे भैया इसका टोटल distance होगा चार, और इसका सामान्य समय कितना होगा मेरे भाई एक घंटा, और ये अब कितने में जा रही है चार घंटे में। कितने घंटे लेट हो रही है, आप कहेंगे तीन घंटे लेट हो रही है, मतलब तीन घंटे कह दो या इसको हम लोग एक सौ अस्सी मिनट भी कह सकते हैं। ठीक है, अब देखो यहाँ से मेरी बात सुनो, इसको हम तीन घंटे ही कहने में फायदा, पूछो क्यों, क्योंकि ये भी जो ये साठ मिनट है मेरे भाई, ये जो साठ मिनट है इनको हम एक घंटा कह देंगे तो कोई हर्ज कोई हो जाएगा भाई, इनको हम लोग एक घंटा कह देंगे तो कोई हर्ज नहीं होने का, क्योंकि ये पूरा पूरा। तो तीन घंटे की जगह अंतर कितने का मेरे भाई, एक घंटे का, कितने गुना, ये तीन इसके बटे में लगा दो इतने गुना, कितना एक बटा तीन गुना। अब जो भी आपसे पूछा उसका एक बटा तीन कर दो। उसने कहा ये सामान्य समय, सामान्य समय हमारा ये था, इसका भी क्या कर देंगे हम लोग एक बटा तीन कर देंगे, तो ये कितना हो जाएगा एक ही एक, एक बटा तीन घंटा। मगर घंटे में है नहीं, मिनटों में है, तो बच्चे इसके मिनट बनाएंगे तो साठ से गुणा लगा देंगे, और तीन से आप काटोगे इसको कितनी बार, बीस बार, तो आप कहेंगे भैया यहाँ से जो आपका जवाब आया है वो बीस मिनट आया है। ब्रिशेर यहाँ से जो जवाब आया है हम लोगों का वो बीस मिनट आया है, और बीस मिनट आपके किस ऑप्शन में है, जो ऑप्शन नंबर डी है बिल्कुल सही है। सवाल का जवाब हमारे का कितना है, बीस मिनट है। चलिए एक और अच्छा सा सवाल आपके सामने स्क्रीन पर देखो, सवाल को थोड़ा बड़ा करके आपको दिखाता हूं पूरा। ठीक है मेरे भाई, ये सवाल है पूरा। सवाल यहाँ से क्या बोला है, सवाल बोला है एक ट्रेन दो से ही एक बटा, मतलब दो से, तीन से ही एक बटा दो घंटे में चालीस किमी प्रति घंटा की औसत गति से यात्रा करती है, और फिर ढाई घंटा साठ किमी प्रति घंटा की औसत गति से यात्रा करती है, तो ट्रेन पूरे छह घंटे में कितनी दूरी यात्रा करती है। बच्चे distance बतानी, जैसा पहला सवाल था, मान लो पहले इतनी चली इतनी, और किस रेट से किसकी दर से, तो आप कहेंगे ये चली है दो तीन छह एक सात सात, इसको हम सात बटा दो भी लिख सकते हैं, सात बटा दो, चालीस की स्पीड से चली। तो बच्चे यहाँ distance कितनी होगी, आप कहेंगे दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणा समय होता है, सात बटा दो। मेरे भाई दो से इसको काटा कितनी बार, बीस बार, और बीस सत्ते आप कहेंगे एक सौ चालीस, तो यहाँ से कितनी चल गई वो एक सौ चालीस किलोमीटर यहाँ चल गई। अब आगे देखो उसने क्या बोला, आगे कहा कि वो आगे चलती रही, यहाँ से जो आगे चली वो तो किस स्पीड से, आप कहेंगे दो दूनी चार एक पाँच बटा दो घंटे में चली है, पाँच बटा दो में साठ की स्पीड से, तो यहाँ चलिए कितने में, पाँच बटा दो इंटू साठ की स्पीड से, तो यहाँ कितनी दूरी उसने कवर की है, आप कहेंगे तीस और तीस पंजे डेढ़ सौ, आप कहेंगे यहाँ से उसने कवर की है एक सौ पचास किलोमीटर की दूरी, एक सौ पचास। उसने पूछा है यहाँ से यहाँ तक की टोटल distance आप लोगों को बतानी है कि उसने कितनी दूरी कवर की, एक सौ चालीस तो ये की है, डेढ़ सौ ये की है, दोनों को जोड़ दोगे एक सौ चालीस और डेढ़ सौ कितना होता है मेरे भाई, आप कहेंगे दो सौ नब्बे किलोमीटर होता है। कितना होता है बच्चे, आप कहेंगे दो सौ नब्बे किलोमीटर जो है इस सवाल का बिल्कुल सही जवाब है कि उसने दो सौ नब्बे किलोमीटर की दूरी तय की है, जो आपके किस ऑप्शन में है, आप कहेंगे जो ऑप्शन नंबर डी है बिल्कुल सही है। तो देखो इस सवाल का जवाब भी हम लोगों का आ चुका है कितना, दो सौ नब्बे किलोमीटर। चलिए एक और अच्छे सवाल के पास चलते हैं। सवाल है कि विष्णु स्थान ए से स्थान बी के लिए सुबह 10 बजे और सुदीप स्थान बी से स्थान ए के लिए दोपहर 12 बजे निकलता है। दोनों स्थानों के बीच की दूरी 556 किलोमीटर है। यदि विष्णु की गति 42 किमी प्रति घंटा और सुदीप की गति 55 किमी प्रति घंटा है तो किस स्थान पर वे एक दूसरे से और कब मिलेंगे? कब मिलेंगे? देखो अच्छा सवाल है। यहाँ से देखो ये distance दे दी मैंने, ये ये क्या है? बिंदु ए है, ये क्या है? बिंदु बी है। देखो यहाँ से कौन स्टार्ट हुआ है? विष्णु, ठीक है, इधर की साइड, और यहाँ से कौन स्टार्ट होगा? आप कहेंगे भैया यहाँ से होगा कौन? सुदीप, ठीक है। आप देखो यहाँ क्या होगा, इसकी स्पीड क्या है विष्णु की? आप कहेंगे 42 किलोमीटर प्रति घंटा है। कितनी है? 42 के एम पर आवर है, ठीक है, के एम पर आवर है। और इसकी कितनी है सुदीप की? तो आप कहेंगे 55 किलोमीटर प्रति घंटा है। कितना है? 55 के एम पर आवर, ठीक है, किलोमीटर प्रति घंटा है। अब इन दोनों के बीच की अगर distance की मैं बात कर लूँ तो यहाँ से दोनों स्थानों के बीच की जो distance है वो 556 किलोमीटर है। कितनी है? 556 किलोमीटर यहाँ से दे रखी है के ये distance है। अब एक बात और सुन लो, यहाँ से क्या बोला है, किस स्थान पर और कब मिलेंगे। देखो ये क्या बजे स्टार्ट हो गया था विष्णु, तो आप कहेंगे भैया 10 बजे, ठीक है, दस, दस ए एम पर, ठीक है। और ये क्या बजे स्टार्ट हुआ, आप कहेंगे टू पी एम, दो पी एम पर। तो यहाँ से यहाँ तक देखो क्या है, पहले इसको भी, किसको, विष्णु को भी 2 बजे लिया हो। तो बच्चे विष्णु 2 बजे लाएंगे हम तो लगभग कहीं यहाँ आ जाएगा विष्णु, क्योंकि विष्णु कितने घंटे चलेगा, 4 घंटे। और विष्णु ने 4 घंटे में कितनी दूरी तय कर ली होगी, तो बच्चे distance बराबर क्या होगा, यहाँ से आप कहेंगे distance जाएगी ये चार दूनी आठ और चार चौक सोलह, मतलब एक सौ अड़सठ किलोमीटर की। बच्चे चार दूनी आठ और चार चौक सोलह, तो ये एक सौ अड़सठ किलोमीटर तो विष्णु चल कर, चल गया अब 2 बजे तक। अब देखो क्या हुआ, हुआ ये कि 2 बज गए, यहाँ बज गए 2, अब विष्णु यहाँ आ गया 2 बजे, 2 बजे यहाँ विष्णु यहाँ है। अब ये जो बाकी distance बची इसमें से घटाया तो 16 में से 8 गए, आपका 8 बचा, ठीक है। 4 था ये 4, आप कहेंगे यहाँ से 4 है, यहाँ से एक ध्यान दीजिए 14, 14 में से 6 गया, आ, आपका 8 बचा, ठीक है, 14 में 6 गया 8, 4 में से 1 गया तो आप कहेंगे 3, ये 388 किलोमीटर बची, 388। अब देखो यहाँ से जो सापेक्ष स्पीड होगी मेरे शेर वो जुड़ जाएगी, स्पीड बराबर क्या होगी, ये और ये जोड़ दो तो 5 और 2 7 और 5 4 9, ये कितना हो जाएगा, 97 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा, 97 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। अब देखो यहाँ से कितने समय बाद मिलेंगे, तो समय बराबर क्या होगा, दूरी, दूरी कितनी है 388 किलोमीटर की, बटे चाल कितनी है, आप कहेंगे भैया 97 है, कितना है 97। मेरे भाई देखो आज 7 के पहाड़े में 8 कहाँ आएगा, 7 के पहाड़े में 8, तो आप कहेंगे 7 चौक 28, लगभग 4 बार जाएगा क्या भाई, 4 बार, 4 सत्ते अट्ठाईस के का 8 हासिल लगे 2, 4 नम 36, बिल्कुल। तो यहाँ से आप कहेंगे 4 घंटे बाद, कब, 4 घंटे बाद। मेरे भाई ये मिलेंगी कब, 4 घंटे के बाद।
तो बच्चे देखो अगर यहाँ से हम लोग देखें चार घंटे के बाद मिलेंगे, यहाँ क्या बज रहा, दो, दो बज रहे चार घंटे के बाद, तो मेरे भाई दो और इसमें को चार ऐड कर दो तो चार और दो कितना, छः पी एम। बच्चे कब मिलेंगी वो ट्रेनें आपस में, तो आप कहेंगे भैया छः पी एम पर मिलेंगी। कब, छः पी एम। और छः पी एम आपके किस ऑप्शन में, आप कहेंगे जो ऑप्शन नंबर डी है बिल्कुल सही है कि ये ट्रेनें जो है आपस में छः पी एम पर मिल जाएंगी। तो चलिए इस सवाल का जवाब भी हमारे का आ चुका है, जो ऑप्शन नंबर डी है बिल्कुल सही है। एक और बच्चे, एक और अच्छा सा सवाल आपके सामने स्क्रीन पर लग चुका है, करने की कोशिश कीजिए। देखो सवाल यहाँ से क्या है, सवाल है मेरे भाई कि 30 किमी प्रति घंटा की गति से चलती हुई एक बाइक दो घंटे के लिए कुछ दूरी तय करती है। तो देखो दो घंटे में उसने कितनी दूरी तय कर दी, आप कहेंगे distance बराबर तीस दूनी साठ किलोमीटर, कितनी, साठ किलोमीटर की दूरी यहाँ से उसने तय कर ली। आगे बोला है जबकि दूसरी बाइक 35 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है और ए के समान दूरी तय करती है, बाइक ए द्वारा लिया गया समय का उस समय उससे अनुपात ए क्या है बाइक बी द्वारा लिए गए समय के। वही देखो यहाँ से ए का और बी का अनुपात पूछा है समय का, तो ए तो बता ही रखा ए ने कितने लिए, दो घंटे, लेकिन बाइक बी का समय निकालूं अगर मैं, बी का टाइम, बी का टाइम मेरे भाई अगर मैं बी का टाइम निकाल दूं तो बी ने भी इतनी ही distance कवर की, कितनी, साठ, और कितने की स्पीड से बच्चे आप कहेंगे भैया बी की स्पीड अलग थी, बिल्कुल अलग दे रखी सवाल ने, क्योंकि बोला है बी की स्पीड है पैंतीस, तो कितने से आप कहेंगे भैया पैंतीस से, पैंतीस से, ठीक है। तो ये कितना आप कहोगे इसने कितना किया है, तो यहां से देखो पांच से काट दो, कितनी बार, बारह बार पांच से इसको काटा सात बार, ये आ गया, तो सात तिकन सात, मतलब एक घंटा तो लिया ही है पूरा, या इसको ऐसे रहने दो बारह बटा बारह बटा सात घंटा इसका ये आ गया। अब देखो दोनों के समय का अनुपात पूछा, समय का अनुपात ए अनुपात बी, तो ए का समय कितना था दो घंटा, बी का समय कितना आया आप कहेंगे भैया बारह बटे सात आया। अब ये सात इधर गुणा लगा लेगा तो ये कितना हो जाएगा, आप कहेंगे सात गुणा दो अनुपात बारह। बच्चे इस दो से ये बारह कट जाएगा छह बार, तो यहाँ से सात रह जाएगा और यहाँ से कौन आ जाएगा आपके पास छह आ जाएगा। तो इस सवाल का जवाब हमारे का कितना होगा, सात अनुपात छह होगा। कितना होगा, सात अनुपात छह होगा। और सात अनुपात छह आपके किस ऑप्शन में है, आप कहेंगे जो ऑप्शन नंबर डी है बिल्कुल सही है, सात अनुपात छह। चलिए एक और अच्छा सा सवाल आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है कि एक आदमी स्कूटर पर सात घंटे में 245 किलोमीटर की दूरी तय करता है। यदि वह स्कूटर की गति के तीन बटा सात पर इलेक्ट्रिक साइकिल की सवारी करता है तो चार घंटे में इलेक्ट्रिक साइकिल पर कितनी दूरी तय की जा सकती है। देखो यहाँ से पहले उसकी स्कूटर की चाल निकाल दो, तो बच्चे आप कहेंगे भैया स्कूटर की चाल, तो जब हम लोग यहाँ से स्कूटर की स्पीड निकालेंगे, स्कूटर की स्पीड बराबर कितना होगा, आप कहेंगे दूरी बटे चाल। दूरी कितनी है, आप कहेंगे 245 है, दो दूरी बटे समय, सॉरी दूरी बटे समय, समय कितना सात घंटे, सात से काटेंगे सात ये इक्कीस, तीन बचा सात पंजे पैंतीस, तो यहाँ से कितनी आ चुकी है स्कूटर की, पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा स्कूटर की आ चुकी है। चलिए अगर यहाँ से हम साइकिल की स्पीड निकालें मेरे भाई, साइकिल की स्पीड, तो आप कहेंगे भैया साइकिल की स्पीड जो है, साइकिल की की स्पीड। तो बच्चे साइकिल की स्पीड कितने हैं उसका, आप कहेंगे भैया जो साइकिल की स्पीड है वो तीन बटा सात है, किसका, स्कूटर का। तो स्कूटर कितना था पैंतीस, इसका तीन बटा सात निकाल लो, कितना तीन बटा सात, सात से जब आप इसको काटोगे सात पंजे पैंतीस और तीन पंजे पंद्रह, तो इसकी कितनी आ चुकी है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा इसकी स्पीड आ चुकी है, किसकी, इलेक्ट्रिक साइकिल की। अब यहाँ से इलेक्ट्रिक साइकिल की भी मिल गई, उसने बोला इलेक्ट्रिक साइकिल चार घंटे में, वही इसकी स्पीड तो मिल गई, इलेक्ट्रिक साइकिल का टाइम कितना दे रखा चार घंटे, तो कितनी दूरी तय कर लेगी, दूरी बराबर क्या होगा, आप कहेंगे चाल, चाल कितनी है पंद्रह गुणा समय, समय कितना है मेरे भाई ये चार घंटे लेती है, तो आप कहेंगे कितनी डिस्टेंस कवर करेगी, पंद्रह चौका साठ किलोमीटर की दूरी कवर कर लेगी, कितने की, साठ किलोमीटर की दूरी ये जो है कवर कर। तो देख लीजिए ये जो सवाल है हमारा, इस सवाल का जवाब क्या है, ऑप्शन नंबर डी साठ किलोमीटर प्रति घंटा बिल्कुल सही है। चलिए एक और अगले सवाल के पास चलते हैं। सवाल है कि दो ट्रेनें क्रमशः स्थान ए और स्थान बी से बी से शुरू होती है और एक दूसरे की तरफ क्रमशः साठ किलोमीटर प्रति घंटा और पचास किलोमीटर प्रति घंटा की गति से यात्रा करती हैं। जब वे मिलती हैं तो तेज गति वाली ट्रेन धीमी ट्रेन की तुलना में 110 किलोमीटर अधिक यात्रा कर चुकी होती है। तो ट्रेन ए, ओ सॉरी, ट्रेन ए और बी के बीच की दूरी ज्ञात करें क्या होगी। तो मान लीजिए यहाँ थी ट्रेन ए और यहाँ थी बी, ये थी ट्रेन ए ट्रेन बी, ये थी, ये इधर चल रही है और ये इधर चल रही है। मान लीजिए इसकी स्पीड देखो दे रखी है साठ, इसकी दे रखी है पचास, तो यहाँ कहीं इनकी मीटिंग हुई, यहाँ कहीं तो मीटिंग हुई होगी, आप कहेंगे बिल्कुल ये क्या मीटिंग पॉइंट है। तो बच्चे ये मान लीजिए एक घंटा चल गई, तो ये कितनी चल गई, आप कहेंगे साठ चल गई, साठ। मैं आपसे पूछूं ये कितनी चल गई, तो आप कहेंगे ये एक घंटे में पचास चल गई होगी और इनकी मीटिंग हो गई, तो साठ ये चली, पचास ये चली, चल कितनी गई है, आप कहेंगे एक सौ दस किलोमीटर चल गई। अब मेरी बात सुन लो, यहाँ से मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, ये साठ चली, ये पचास चली, ये इससे कितनी फालतू चली, आप कहेंगे दस किलोमीटर। दस की जगह सवाल में कितनी फालतू चली, आप कहेंगे एक सौ दस किलोमीटर फालतू चली, कितने गुना, ग्यारह गुना। तो आप इसका भी क्या कर देंगे, टोटल distance पूछी ग्यारह गुना, तो ग्यारह ग्यारह में कितना होता है एक सौ इक्कीस होता है, और जीरो ऐसे लगा दो, तो आप कहेंगे बारह सौ दस किलोमीटर। कितना कितना है distance, आप कहेंगे बारह सौ दस, बारह सौ दस आपके किस ऑप्शन में है, आप कहेंगे जो ऑप्शन नंबर डी है बिल्कुल सही है। चलिए एक और अच्छा सा सवाल है कि एक ट्रेन 600 किलो, अ, 600 मीटर भूमि की सुरंग को, सही है, कि सुरंग को चौवन सेकंड में पार करती है और यह छत्तीस सेकंड में 350 मीटर लंबे पुल को पार करती है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? देख लीजिए, ये तो थी आपकी ट्रेन, ये भी ट्रेन है और नीचे भी मैंने ये ट्रेन क्योंकि बराबर ही है, लेकिन यहाँ पे ये जो पार कर रही है किसको, 350 मीटर लंबे पुल को पार कर रही, और यहाँ पर जो ये पार कर रही है तो ये किसको पार कर रही है, आप कहेंगे 600 मीटर लंबी सुरंग को पार कर रही है। यहाँ से देखो बच्चे क्या है, ट्रेन तो ट्रेन कॉमन है, ट्रेन से ट्रेन काट दी, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपसे पूछूं कि ये एक्स्ट्रा बच्चे क्या मैं पूछ रहा हूं यहाँ से एक्स्ट्रा distance में पूछूं कितनी चली, तो आप कहेंगे इसमें से ये घटा दो, तो यहाँ से मिल चुकी है हमको 250 मीटर की।
मैं यहाँ से ही एक चीज़ और आपसे पूछ लूँ अभी, एक्स्ट्रा समय कितना लगा मेरी शेर, एक्स्ट्रा समय, एक्स्ट्रा टाइम बच्चे कितना एक्स्ट्रा टाइम, तो आप कहेंगे भैया टाइम देख लो, यहाँ से कितना समय ले रही थी चौवन सेकंड का, और यहाँ से कितना समय ले रही है छत्तीस सेकंड का, इसका मतलब क्या है अट्ठारह सेकंड एक्स्ट्रा लगे। बच्चे कितना समय एक्स्ट्रा लगा अट्ठारह सेकंड का। तो देखो स्पीड तो आपको यहाँ से मिल गई, चाल बराबर दूरी बटे समय, तो चाल कितनी है आपकी ढाई सौ बटे कितनी अट्ठारह, ये तो आ गई मीटर प्रति सेकंड में, लेकिन इसको किलोमीटर प्रति घंटा बनाएंगे तो अठारह बटा पाँच कर देंगे, अठारह बटा पाँच बच्चे अठारह से अठारह कैंसिल आउट, पाँच से इसको काटा पचास बार, तो ये कितना आ चुका है आपका पचास किलोमीटर प्रति घंटा, यहाँ से स्पीड आ चुकी है पचास किलोमीटर प्रति घंटा। क्या स्पीड आपकी पचास किलोमीटर प्रति घंटा है? आप कहेंगे नहीं, क्योंकि यहाँ पे क्या दे रखी है साठ किलोमीटर प्रति घंटा दे रखी है, तो इस बात के लिए ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। अब यहाँ से आप distance निकालेंगे तो दूरी बराबर क्या होता है चाल गुणा समय। बच्चे दूरी, कुल दूरी निकलनी है यहाँ से यहाँ तक की ये, तो चाल कितनी है आप कहेंगे ढाई सौ बटे अट्ठारह, ढाई सौ बटे अठारह क्योंकि मीटर प्रति सेकंड वाली लगा दीजिए। और बच्चे कितना समय ले रहा था यहाँ से चौवन सेकंड का, कितने का चौवन का, अठारह, अठारह तिया चौवन और ढाई सौ तिया कितना होता है तो पच्चीस तिया पिछहत्तर, साढ़े सात सौ मीटर। यहाँ से जो आपकी distance है बच्चे वो कितनी है, टोटल distance की अगर मैं बात कर लूँ आप कहेंगे साढ़े सात सौ मीटर है। अब साढ़े सात सौ में से छः सौ आपकी ये हुई तो ट्रेन बाकी बची, तो बाकी कितनी बची आप कहेंगे डेढ़ सौ मीटर। तो ये ही आपकी ट्रेन की लंबाई है डेढ़ सौ मीटर। और डेढ़ सौ मीटर क्या है उसने दे रखा क्या ट्रेन की लंबाई डेढ़ सौ मीटर है, हाँ ट्रेन की लंबाई डेढ़ सौ मीटर। तो कौन सा ऑप्शन सही है, स्टेटमेंट सेकंड जो है ये हमारा बिल्कुल सही है, जो हमारे ऑप्शन नंबर ए के पास है। बच्चे अच्छा सवाल था। चलिए एक और अच्छे से सवाल के पास चलते हैं। सवाल यहाँ से है कि अखिल 50 किमी प्रति घंटा की औसत गति से अपने घर से कार्यालय तक एक कार चलाता है और 10 मिनट पहले कार्यालय पहुंच जाता है, लेकिन एक दिन कार के साथ किसी समस्या के कारण केवल 30 किमी प्रति घंटा की औसत गति से कार्यालय 10 मिनट देरी से पहुंचता है। उसका कार्यालय घर से कितनी दूर है? बहुत अच्छा। देखो पहले क्या है, अगर 50 की से जा रही है मेरे भाई 50 से, तो क्या पहुंच रहा 10 मिनट पहले पहुंच रहा, और अगर ये 30 की से जा रहा तो ये कब पहुंच रहा, माइनस के 10 मिनट लेट पहुंच रहा। ठीक है भाई, इन दोनों को जोड़ेंगे तब ये कितना हो जाएगा, आप कहेंगे 20 मिनट हो जाएगा। अंतर कितना हो जाएगा टोटल 20 मिनट। तो देखो क्या है बच्चे, अगर 50 की से जा रहा है एक साइड, एक साइड किससे जा रहा है 30 से जा रहा, दोनों का एलसीएम ले लो, जो distance होगा तो आप कहेंगे 150 मीटर, ये आपका distance हो गया। ठीक है, अब यहाँ से आगे हम लोग क्या करेंगे, देखो 50 से इसको काटा, 50 दिया 150, और यहाँ से 3 से काटा 5 बार, तो मेरे भाई कितने का अंतर आप कहेंगे 2 घंटे का अंतर। लेकिन 2 घंटे की जगह मिनट देखें तो कितने का 120 मिनट का, और 120 की जगह मिनट है कितने, आप कहेंगे भैया 20 मिनट है। कितने गुना, ये 120 इसके बटे में लगा दो, कितने गुना आप कहेंगे एक बटा, एक बटा मतलब ये सॉरी 20 था, ये 20 था मेरे भाई, बच्चे ये कितना है, आप कहेंगे भैया बीस बटा एक सौ बीस है, ठीक है। ये कटा तो कितना एक बटा छः आ जाएगा, कितना एक बटा छः। तो ये के का मान एक बटा छः आ गया। उसने पूछा distance, distance कितना दे रखा है डेढ़ सौ। मेरे भाई डेढ़ सौ का भी एक बटा छः कर दो बच्चे, इस डेढ़ सौ का भी कितना कर दो, एक बटा छः कर दो। छः से इसको काटा कितनी बार, पच्चीस बार, तो ये कितना आ चुका है, आप कहेंगे पच्चीस किलोमीटर आ चुका है। कितना आ चुका है, पच्चीस किलोमीटर। और पच्चीस किलोमीटर आपके किस ऑप्शन में, आप कहेंगे जो ऑप्शन नंबर सी है बिल्कुल सही है, पच्चीस किलोमीटर। चलिए एक और अच्छा सा सवाल आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है मेरे भाई कि नौ सौ किलोमीटर की उड़ान के दौरान खराब मौसम के कारण एक विमान धीमा हो गया हो गया था। यात्रा के लिए औसत गति तीन सौ किलोमीटर प्रति घंटा कम हो गई थी और उड़ान के समय में तीस मिनट की वृद्धि हुई थी, तो उड़ान की मूल अवधि क्या थी? बहुत अच्छा सवाल है और ऐसे सवाल को मैं आपको बताऊंगा बच्चे क्या करना है। आप लोग ऐसे में ऑप्शन उठाएंगे और आपको पता है मैं सबसे पहले कौन सा ऑप्शन उठाता हूँ, ऑप्शन नंबर सी। चलिए मेरे भाई टाइम भी मिल गया, distance भी है, तो बच्चे मैं स्पीड की मैं बात कर लूँ, स्पीड बराबर क्या होगा, आप कहेंगे कुल दूरी बटे कुल समय, कुल दूरी बटे कुल समय। यहाँ से हम लोग इसको करेंगे तो ये कितना जाएगा, साढ़े चार सौ किलोमीटर प्रति घंटा क्या आ गई, इसकी स्पीड आ गई, ये स्पीड मिल गई। मेरे भाई मौसम खराब होने के कारण जो उसकी न्यू स्पीड हुई बच्चे, स्पीड कुछ कम हुई, बिल्कुल हुई, कितनी तीन सौ, तो साढ़े चार सौ में से तीन सौ घटा दी तो कितनी बच गई, डेढ़ सौ बच गई। कितनी बच गई, डेढ़ सौ किलोमीटर प्रति घंटा। अब यहाँ से क्या हुआ, उसने नया समय जो लिया, न्यू टाइम जो लिया वो कितना लिया, आप कहेंगे भैया न्यू टाइम, टाइम बराबर क्या होता है, आप कहेंगे दूरी बटे चाल होता है, दूरी बटा चाल, जीरो से जीरो कट गया, पंद्रह, पंद्रह छक्का नब्बे, मतलब छः घंटे लिए। पहले कितना समय ले रहा था, दो घंटे का, अब छः घंटे का, कितने एक्स्ट्रा, चार घंटे। क्या सवाल में चार घंटे नहीं, सवाल में तीस मिनट है मात्र, तो ये ऑप्शन आपका गलत है बच्चे, ये ऑप्शन आपका गलत है। चलिए अब इससे अगला ऑप्शन लेते हैं हम, ऑप्शन नंबर मतलब वो एक घंटा। तो यहाँ से स्पीड कितनी आ जाएगी, तो आप कहेंगे भैया स्पीड आएगी कुल दूरी बटे कुल समय एक घंटा। तो यहाँ से कितना जाएगा, आप कहेंगे भैया नौ सौ किलोमीटर प्रति घंटा ये स्पीड आ चुकी है। अब देखो क्या है, यहाँ खराबी हुई तो न्यू स्पीड क्या होगी, तीन सौ कम हो जाएगी, तो नौ सौ में से तीन सौ कम कर देंगे तो ये कितनी हो जाएगी, छह सौ किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी हमारी न्यू स्पीड। अब देखो उसने क्या बोला है, उसने बोला है तो न्यू टाइम बताओ कितना होगा। न्यू टाइम की अगर मैं बात करूं तो कितना होगा मेरे शेर, आप कहेंगे भैया कुल दूरी बटे कुल समय, ठीक है, वो सॉरी समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल। मेरे भाई काट दो इसको, तीन सौ से काटा तो तीन सौ तिया तीन सौ धुनी, तो बच्चे ये कितना हो गया, आप कहेंगे एक सही एक बटा दो घंटे, मतलब डेढ़ घंटे, मतलब कितना डेढ़ घंटा। तो मेरे भाई यहाँ से लगा डेढ़ घंटा, यहाँ लग रहा था एक घंटा, बच्चे कितना घंटा एक्स्ट्रा लगा, आप कहेंगे तीस मिनट एक्स्ट्रा लगा, कितना तीस मिनट एक्स्ट्रा लगा। और सवाल में कितना मिनट एक्स्ट्रा लग रहा, तीस मिनट। तो ये जो आपका ऑप्शन नंबर डी सवाल बैठा है ये बिल्कुल सही है, क्योंकि इस ऑप्शन में बिल्कुल क्या बच्चे प्रोव्ड कर दिया कि हाँ तीस ही मिनट एक्स्ट्रा लगे। तो इस सवाल को इस प्रकार आप लोग करेंगे, वैसा आप एक्स भी मान सकते हैं तो उससे थोड़ा लंबा हो जाएगा मेरे भाई, ठीक है। चलो अगला सवाल देखो क्या है, और इस चैप्टर का हमारे का लास्ट सवाल आपके सामने स्क्रीन पर सवाल है, स्टॉपेज को छोड़कर एक बस की गति 60 किमी प्रति घंटा है और स्टॉपेज सहित यह 42 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो कितने मिनट के लिए स्टॉपेज मतलब स्टॉप प्रति घंटा है? तो देखो जब भी ऐसा हो मेरे भाई, रुकने का समय, इसको बोलते हैं रुकने का समय। क्या बोलते हैं इसको? आप कहेंगे भैया रुकने का समय, रुकने का समय। तो बच्चे ये क्या होगा? तो आप कहेंगे चालों का अंतर। बच्चे रुकने का समय क्या होता है? चालों का अंतर, चालों का अंतर, ठीक है, बटा बटा बड़ी चाल, या क्या कह देंगे हम, हम्म, क्या कह देंगे बच्चे, हाँ बड़ी चाल कह देंगे। चालों का अंतर बटा बढ़ी हुई चाल या बड़ी चाल, ठीक है, बड़ी चाल, बड़ी चाल, ये कह दिया। और मेरे भाई यहाँ से मिनटों में निकालेंगे तो इंटू साठ और लगा देंगे, कितना साठ, ये साठ और लगा देंगे, गुणा कितना साठ। तो बच्चे दोनों चालों का अंतर कर दीजिए, आप कहेंगे भैया साठ माइनस बयालीस, क्या साठ माइनस बयालीस बटे में कितना, आप कहेंगे बड़ी चाल कितनी है साठ इंटू कितना मेरे शेर साठ हो जाएगा, इंटू कितना आप कहेंगे भैया साठ हो जाएगा। जब यहाँ से घटाएंगे कितना अठारह गुणा साठ और बटे में कितना बच्चे साठ, इस साठ से साठ कैंसिल हो गया, बचा कितना आप कहेंगे अट्ठारह मिनट। तो आप बताएंगे कि कितने मिनट रुककर चली है अट्ठारह मिनट, कितना मिनट अट्ठारह मिनट बच्चे। तो यहाँ से अट्ठारह मिनट आपके किस ऑप्शन में है जो वो रुक के गई है, आप कहेंगे जो ऑप्शन नंबर बी है बिल्कुल सही है कि वो एक घंटे में अट्ठारह मिनट रुकी है। बच्चे ये आपको ध्यान रखना, दोनों चालों का अंतर या चालों का अंतर अपॉन बड़ी चाल गुणा साठ, क्या चालों का अंतर अपॉन बड़ी चाल गुणा साठ। तो चलिए बच्चे देख लीजिए ये चैप्टर जो है हमारा यही समाप्त हो चुका है। आज हम अपनी वीडियो को भी यही रोकते हैं। प्लीज़ वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। कल फिर मिलते हैं एक नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए सभी बच्चों को जय हिंद।